Hi Everyone, श्वाकत है आपका एक और न्यू वीडियो में दोस्तो आज हम आपसे बात करने वाले हैं confidence के वारे में आप अपने confidence को कैसे बढ़ाओगे क्योंकि life में confidence का मतलब बहुत से लोगों को बता है लेकिन अपने अंदर confidence को लाना एक अलग बात होती है आज हम आपको उन 5 तरीकों के बारे में बताएंगे जिनसे आप अपने अंदर confidence ला सकते हो यदि आप चैनल पढ़ना हो, चैनल को subscribe पर लें, वीडियो को like कर लें दोस्तो point number 1 है, learning number 1 है positive thinking, हमेशा सकारात्मक सोच रखिए हमने बच्चपन में सुना है कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं यह बात सच भी है जैसे ही हम आत्मिश्वास की बात करते हैं तो दूसरे तरफ बात होती है negative thinking की यहनि आपके पास जितनी ज़्यादा negative thinking होगी आप उतना ज़्यादा आपका confidence level down होगा और चितनी ज़्यादा आप positive सोचेंगे आपका confidence level बढ़ता चला जाएगा यह positive सोच आपकी life को बदले में बहुत important भूमी का निवाती है तो अपनी सोच को positive रखें point number 2, learning number 2 keep learning हमेशा सीखते रहें हमेशा सीखते रहना life का एक बहुत important part है आज जो हम सीखते हैं उस knowledge का फायदा हमें वहाँ मिलता है जहां हमें उसकी जरूरत पड़ती है सीखना कभी life में बेकार नहीं जाता इसलिए आप जितना ज़्यादा होशक हैं उतना ज़्यादा सीख हैं एक student होता है जो सब कुछ सीख के एक्जाम देने जाता उसके पास एक confidence level होता है और एक student जो कुछ नहीं सीख के जाता उसके पास confidence नहीं होता तो confidence लाने के लिए आपको हमेशा सीखना पड़ेगा कुछ ना कुछ सीखने की practice करनी पड़ेगी point number three learning number three non your potential confidential अपनी काबिलियत को पहचानना हर इनसान अपने आप में कीमिती है हर व्यक्ति के पास एक काबिलियत है बस जरूरत है उस काबिलियत को पहचानने की और पहचान कर उसे सही direction देने की live में कुछ करने के लिए जेब में गांधी हो या ना हो लेकिन दिल में आधी जरूर होनी चाहिए तो आपके पास काम करने की बज़य होनी चाहिए काम अपने आप हो जाएगा confidence level आपका अपने आप बढ़ता जाएगा इसलिए काम करें अपने potential को पहचानने नहीं मैं ये काम कर सकता हूँ इस सोच के साथ काम को करें पॉइंट नमबर फॉर लर्निंग नमबर फॉर विकम इंडिपेंडने यनि आप आत्म निर्वर जब बनेंगे जब हमारी एक एज होती है उसके बाद हमें आत्म निर्वर बढ़ना पड़ता है पहली सक्सेज लाइफ में बहुत बड़े कॉन्फिदेंस को बढ़ाती है पॉइंट नमबर फाइब लर्निंग नमबर फाइब मेक ए स्मॉल गोल यनि आप छोटे छोटे लक्ष बनाएं छोटे छोटे लक्ष बनाने से क्या होता कि हम अपनी लाइफ में जब कोई बड़ा लक्ष बनाते हैं बहुत मैनत करने के बाद उसे अचीब नहीं कर पाते तो हमारा कॉन्फिदेंस लेवल नीचे आता है कॉन्फिदेंस लेवल डाउन होता है और जब हम ए स्मॉल गोल बनाएंगे छोटे छोटे गोल बनाएंगे तो असानी से उन्हें चीब कर लेंगे और जब एक छोटे से गोल को चीब करेंगे तो हमारा कॉन्फिदेंस लेवल बढ़ेगा जब कॉन्फिदेंस लेवल बढ़ेगा तो दीरे दीरे फिर हम और काम करेंगे और लाइफ में अपने उस बिजन पर पहुंच जाएंगे I hope आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो चैनल को सस्क्राइब वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूलें Thank you